हेलो स्टूडेंट, कैसे हैं आप? आज आपका सिलेबस थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। सिलेबस है हमारा corporate accounting का, और कॉर्पोरेट अकाउंट्स के अंदर हमारे क्या-क्या टॉपिक्स एग्जाम में आएँगे और कितने-कितने मार्क्स के आने वाले हैं, ये सारी चीज़ों पे आज डिस्कशन करेंगे स्टडी स्टार्ट करने से पहले। तो चलिए देखते हैं हम। तो सबसे पहले सिलेबस की बात हम, मैंने लिख रखा है ऑलरेडी, तो इसको हम बाद में फोकस करेंगे। पहले एग्जाम का पैटर्न क्या रहेगा, आपके कितने क्वेश्चंस आएँगे और किस किस चॉइस रहता है, इस तरीके से देखते हैं। हमारा जो एग्ज़ाम है ना, अगर मैं एग्ज़ाम की बात करूँ तो एग्ज़ाम हमारा टोटल मार्क्स में अगर देखा जाए तो 75 मार्क्स का एग्ज़ाम होता है, 75 मार्क्स। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि क्वेश्चन पेपर पे 55 भी होता है, तो वो प्रोपोर्शनेटली इंक्रीज डिक्रीज करते हैं। ग्रेडिंग तो मिलेगा, लेकिन क्वेश्चन पेपर में एक क्वेश्चन कितने नंबर का आएगा हम उसके ऊपर बेस करते हैं। तो या तो 75 का, 75 का ही होगा। और नंबर ऑफ क्वेश्चन की मैं अगर बात करूँ, number of question, number of question तो हमारे एग्जाम में सिर्फ 5 क्वेश्चन आने वाले हैं, इससे ज़्यादा क्वेश्चन आएँगे ही नहीं। अब 5 क्वेश्चन आएँगे तो आपका 75 का अगर एग्जाम है तो बट ऑब्वियस सी बात है और बहुत सिंपल सी बात है कि 75 के एग्जाम में एक क्वेश्चन 15 नंबर का आएगा। लेट अस के हमारा क्वेश्चन नंबर 1, फिर हमारा क्वेश्चन नंबर 2, फिर क्वेश्चन नंबर 3 और question number 4 and question number 5, ये हमारे 5 क्वेश्चन हो गए, हमारे 5 क्वेश्चन हो गए, ठीक है। क्वेश्चन नंबर 1 के अंदर भी आपको चॉइस मिलेगा, 2 में भी चॉइस मिलेगा, 3 में भी चॉइस मिलेगा, 4th में भी चॉइस मिलेगा और 5th में भी चॉइस मिलेगा। सबसे पहले 5 क्वेश्चन जो डि-, अ, डिजाइन होंगे आपके यूनिट भी 5 है, हम उसकी बात कर लेते हैं यूनिट पे, फिर किसमें क्या चॉइस रहेगा उसकी बात करेंगे। यूनिट की बात करूँ तो हमारा यूनिट 1, इसके अंदर टोटल 4 चैप्टर दे रखे हैं जो हमें पढ़ने हैं। यूनिट 1 में हमें 4 चैप्टर दे रखे हैं जो हमें पढ़ने हैं। First one issue of shares and forfeiture, जो आपने 12th स्टैंडर्ड पे पढ़ा था उससे थोड़ा एडवांस लेवल पे जाएगा, क्योंकि अगर मैं थोड़ा बताऊँ तो यहाँ पे कॉल्स इन एरियर और कॉल्स इन एडवांस के ऊपर इंटरेस्ट की भी एंट्री करनी सीखेंगे। Buy back and bonus issue, ये हमने 12th में नहीं पढ़ा था, ये न्यू इंट्रोड्यूस हुआ है आपके corporate accounting में। न्यू मतलब आपने पहले नहीं पढ़ा था, अब आपको पढ़ना है, पहले से ही था वैसे तो।
एक अगला है रिडम्पशन ऑफ प्रेफरेंस शेयर। हमने प्रेफरेंस शेयर के बारे में तो थोड़ा बहुत हमें पता होता है इलेवेंथ और ट्वेल्थ में, लेकिन अब उसकी अकाउंटिंग एंट्री क्या होगी वो भी हम देखेंगे। Redemption of preference share, issue and redemption of debenture, ये भी ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में थोड़ा पढ़ा हुआ है। तो जो आपका यूनिट वन है ना, उसमें से कुछ हिस्से, कुछ पार्ट्स जितने भी सिलेबस का है उसका कुछ थोड़ा थोड़ा कंटेंट के बारे में हमें तो नॉलेज है ही। तो ये जो यूनिट वन है वो इसमें से एक क्वेश्चन डिजाइन होगा। अगर मैं यूनिट वन की मैं बात करूँ तो इसमें से क्वेश्चन एक डिजाइन हो जाएगा। तो सर क्वेश्चन नंबर वन जो आएगा ऑलवेज आएगा आपका यूनिट वन में से। तो मुझे ये नहीं समझाना कि यूनिट वन का मतलब क्या है, इन चैप्टर में से एक क्वेश्चन बनेगा आपका। अब दूसरे क्वेश्चन की बात करते हैं। दूसरे क्वेश्चन में देखा जाए तो यूनिट टू जो है, यूनिट टू के अंदर सिर्फ जो चैप्टर नंबर मैंने पांच लिखा है तो सिर्फ एक ही है हमारा फाइनल अकाउंट। फाइनल अकाउंट सुनने के बाद अगर मैं थोड़ा सा थोड़ा सा बताऊं मैं फाइनल अकाउंट के बारे में, तो हमने स्टार्टिंग में इलेवेंथ क्लास के अंदर फाइनल अकाउंट किया था, वो सोल प्रोप्राइटर का था। In fact BCom first semester में भी किया है, वो भी सोल प्रोप्राइटर का है। अब जो हम फाइनल अकाउंट करेंगे वो कंपनीज का करेंगे, जो नोट्स टू अकाउंट्स वगैरह बनाएंगे। तो प्रॉपर क्वेश्चन होगा, फाइनल अकाउंट कॉन्सेप्ट वही रहेगा, लेकिन हमें कहां कहां प्लेस करना है वो सारी चीजें। तो एक क्वेश्चन नंबर टू इससे बनेगा हमारा किससे, यूनिट नंबर टू से। और यूनिट नंबर टू में हमारा चैप्टर कितने हैं सर, यूनिट नंबर टू में चैप्टर एक ही है, जो कि चैप्टर नंबर पड़ता है हमारा फाइव। तो आपको समझ में आ रहा है कि हमारा क्वेश्चन वन जो डिजाइन होगा फर्स्ट यूनिट से डिजाइन होगा, क्वेश्चन टू डिजाइन होगा यूनिट टू से, और फर्स्ट यूनिट में ये चार चैप्टर है। और इसके बाद हम क्वेश्चन नंबर थ्री पे चलते हैं। तो क्वेश्चन नंबर थ्री जो है हमारा यूनिट नंबर थ्री से डिफाइन डिजाइन होगा, जो कि है कैश फ्लो स्टेटमेंट। कई बार ऐसा होता है कि हमारा यूनिट नंबर थ्री में से एक क्वेश्चन आना तो तय है, तो जरूरी नहीं है कि क्वेश्चन नंबर तीन हो, क्वेश्चन नंबर पांच भी देखा जा सकता है। तो मैं तो इतना बता रहा हूं कि लगभग मान के चलते हैं कि जो हमारा कैश फ्लो होता है ना वो लास्ट का ही पार्ट होता है, तो क्वेश्चन नंबर पांच ज्यादा से ज्यादा चांसेस रहता है देखने को। तो मैं यहां पे लिख देता हूं यूनिट नंबर थ्री, और यूनिट नंबर थ्री से हमारा ये भी एक ही चैप्टर है जो कि है कैश फ्लो स्टेटमेंट। ये भी आपने ट्वेल्थ स्टैंडर्ड में थोड़ा बहुत करा हुआ है तो मुझे थोड़ी हेल्प मिलेगी। बाकी मैं जो कराऊंगा ना तो बिल्कुल डिटेल में लेके चलेंगे, क्योंकि होता ये है कुछ बच्चे साइंस के भी पढ़ रहे होते हैं इसमें, तो उनको दिक्कत ना हो, इसलिए मैं जो करवाऊंगा चाहे साइंस का बच्चा हो, चाहे कॉमर्स का बच्चा हो, चाहे आर्ट्स का बच्चा हो।
क्योंकि जिन्होंने ले लिया है आपका B com उसको तो मुझे डिटेल में कराना है, तो मैं बिल्कुल भी कोई भी चैप्टर ऐसे नहीं कराने वाला कि आपने ट्वेल्थ में कर रखा है इस चीज़ को स्किप करो। हो सकता है आप भी भूल गए हो, तो मैं डिटेल में ही करवाऊंगा सारे के सारे चैप्टर। तो हमारे बच गए दो क्वेश्चन। दो क्वेश्चन की अगर बात करें तो हमारे पास है एक यूनिट नंबर फोर। तो जो क्वेश्चन नंबर तीन डिजाइन होगा ना, वो यूनिट नंबर फोर से डिजाइन होगा, यूनिट नंबर फोर से डिजाइन। अब बात करते हैं क्वेश्चन नंबर चार, वो यूनिट नंबर फाइव से डिजाइन होगा। सर इसके बारे में क्या बात करें, आपका जो यूनिट नंबर फोर है हाईली इंपॉर्टेंट है, ये बहुत यूज होता है आगे रियल लाइफ में। एमलगमेशन ऑफ कंपनी, जब दो कंपनी आपस में जुड़ जाती है तो उसकी अकाउंटिंग कैसे करेंगे, उनका बैलेंस शीट कैसे बनेगा, उसका जर्नल एंट्री कैसे करेंगे, इस चैप्टर में सिखाया जाता है। इसके बाद इंटरनल रिकंस्ट्रक्शन, जब कभी किसी कंपनी के अंदर बहुत ज़्यादा अकाउंटिंग उथल पुथल हो, अकाउंटिंग ठीक से नहीं चल रहा हो, तो हम रिफ्रेश करते हैं एक तरीके से अकाउंटिंग को, वो सिखाया जाता है इंटरनल ऑफ रिकंस्ट्रक्शन। दोनों अलग अलग चैप्टर है लेकिन कहीं ना कहीं कनेक्टेड रहेगा। अकाउंटिंग फॉर लिक्विडेशन, अब कंपनी का लिक्विडेशन का मतलब जब कंपनी बंद होगा, जैसे हमने पार्टनरशिप फर्म में क्या देखा था, फर्म डिसॉल्व हो रही थी तो डिसॉल्व होने के टाइम पे हमने क्या करा था, सारे एसेट्स बेचे और लाइबिलिटी का पेमेंट किया। सेम ऐसे लिक्विडेशन में भी यही कहानी रहेगा हमारा कि हम कंपनी को जो बंद करेंगे उसके कुछ मेथड्स हैं हमारे, हमारे फाइनल अकाउंट मेथड है, अलग अलग मेथड है, लिस्ट एच है, कुछ है, तो वो हम जब चैप्टर करेंगे तो समझेंगे। होल्डिंग एंड सब्सिडरी कंपनी, इसके अंदर क्या सीखेंगे हम, होल्डिंग एंड सब्सिडरी कंपनी में सीखेंगे कि हमारे एक कंपनी है, एक कंपनी ने दूसरे कंपनी को एक्वायर कर लिया, उसके 51% शेयर अगर स्टेक कर लेता है, रख लेता है, तो उस कंपनी पे आधार राइट्स जो है वो जो कंपनी होल्डिंग है उसकी आ जाती है। तो दोनों की अकाउंटिंग कैसे रहेगा वो चीजें देखेंगे हम होल्डिंग एंड सब्सिडरी कंपनी में। मैंने सब्सिड कर दिया यहाँ पे, थोड़ा शॉर्ट फॉर्म लिखा है स्पेस की कमी होने के कारण, तो ये है सब्सिडरी कंपनी, ठीक है। तो ये हमारा है। अब बात कर लेते हैं चॉइस का। देखो चॉइस के ऊपर मैं जाऊंगा तो चॉइस तो नॉर्मली होगा आपको, जैसे कि ये क्वेश्चन है, इसमें एक क्वेश्चन मिलने वाला है आपको चॉइस में और में, लेकिन और में क्या हो सकता है, जैसे सपोज करो आपका क्वेश्चन नंबर वन आ गया, यहां पे देखो आपके पास कितने चैप्टर है, चार चैप्टर है, तो चार चैप्टर में से ही आपको चॉइस दे देंगे वो। और ऐसा भी पॉसिबल है कि इसके चॉइस में आपको कोई इसमें से पार्ट उठा के दे दे, क्योंकि पंद्रह नंबर का अगर मान लेते हैं ये वाला यूनिट है तो तीनों चैप्टर तो आएगा नहीं, तीनों में से कोई एक चैप्टर आएगा। जैसे सपोज कि हमारा, मैंने कहा कि यूनिट नंबर चार क्वेश्चन तीन का बनेगा, मान लेते हैं अमेलगमेशन आ गया, रिकंस्ट्रक्शन उठा के यहां चॉइस दे देंगे वो, ठीक है ना।
अकाउंटिंग फॉर लिक्विडेशन उठा के यहाँ चॉइस दे देंगे, वो कुछ इस तरीके से रहेगा। जैसे ये अकेला चैप्टर है फाइनल अकाउंट, फाइनल अकाउंट यहाँ आएगा, इसके चॉइस में क्या आ सकता है, इसमें से डिबेंचर उठा के दे देंगे। तो आप समझ पा रहे होगे कि चॉइस की अगर मैं बात करूँ तो आपके एग्जाम में जैसे हमारे पास टोटल नौ दस चैप्टर है, दस के दस चैप्टर से क्वेश्चन पूछे जाएँगे एग्जाम में, लेकिन आपको चॉइस भी मिलेगा। तो हाँ, मैं ये जरूर कहूँगा कि अगर आपने ये पूरा यूनिट कर लिया तो आपका एक क्वेश्चन तो डेफिनेटली डन हो जाता है। इनफैक्ट एक की जगह पे कई बार हो सकता है कई बच्चे यूनिट 1 करते हैं तो उनके दो क्वेश्चन डन हो जाते हैं। कैसे दो क्वेश्चन डन हो सकता है? जैसे कि मान लेते हैं कि फर्स्ट और सेकंड चैप्टर से क्वेश्चन 1 आ गया और 2 में चॉइस में इन दोनों में से आ गया, तो आपने क्वेश्चन नंबर 1 मेन कर लिया और 2 का और वाला करा जो कि आपको यहीं से मिल गया, ये वाला पॉइंट मिल गया है ना। तो इस तरीके से करेंगे। तो ये ओवरऑल सिलेबस था। तो सभी बच्चों को मैंने थोड़ा सिलेबस का थोड़ा टेंटेटिव आइडिया दिया है। बाकी जब हम स्टार्ट करेंगे नेक्स्ट क्लास से, तो आप जब नेक्स्ट क्लास इसको देखें भी तो कैसे देखना है उसके अकॉर्डिंग चलना है सीक्वेंस से, तो बिल्कुल डिटेल में व्यू करेंगे और वहां पे एक एक कॉन्सेप्ट को समझेंगे। तो आप इस इंडेक्स को एक बार नोट कर लीजिए, इस सिलेबस को नोट कर लीजिए, इसके बाद हम अगले क्लास से स्टार्ट करेंगे सारा कैसे कैसे पढ़ना है हमें सीक्वेंस वाइज।